क्यारे बच्चों आप सभी का स्वागत है प्रतम कक्षा के इलर्णिंग हिंदी की कक्षा में तो बच्चों आज हम लोग एक नया पार्ट पढ़ने जा रहे हैं आपके रिमजिम से पार्ट सोलहा लालू और पीलू ठीक है ये टर्म 2 का सेलेबस का एक पार्ट है तो आप सभी प्रिष्ट संख्या तीरानवे निकालिए ठीक है आज का पार्ट है पार्ट सोलहा लालू और पीलू ठीक है प्रिष्ट संख्या तीरानवे एक छोटी सी कहानी है चलिए इसे पढ़ते हैं तो पठन सुरू करते हैं एक मुर्गी थी मुर्गी के दो चूजे थें तो आप चित्र में देख सकते हैं बच्चों एक मुर्गी है और मुर्गी के दो चूजे हैं तो मुर्गी के बच्चे को चूज़ा कहा जाता है ठीक ह एक का नाम था लालू और दूसरे का नाम था पिलू एक बच्चे का नाम था लालू तथा दूसरे बच्चे का नाम क्या था पिलू ठीक है लालू लाल चीजे खाता था पिलू पिली चीजे खाता था जो लाल रंग का चुजा था वो लाल चीजे खाता था लाल वस्तवे खाता था और पीलू पीली चीजे खाता था एक दिन लालू ने एक पौधे पर कुछ लाल लाल देखा एक दिन जो लालू था उसने एक पौधे में एक लाल लाल कुछ देखा लालू ने उसे खा लिया उसने देखा लाल लाल पौधे में कुछ लगा है उसने जाकर उसे खा लिया अरे यह तो लाल मिर्च थी ठीक है उसके बाद आये प्रिष्ट संख्या 94 लालू की जीब जलने लगी वह रोने लगा मुर्गी दोड़ी हुई आई फिर जैसे उसने लाल मिर्च को खा लिया लालू ने तो मिर्च तो मिर्च में क्या होता बहुत जाल होता है तो उसकी मुह जलने लगी ठीक है वह रोने लगा और फिर वो रोने लगा मुर्गी दोड़ी हुई आई पीलू भी भागा वो पीले पीले गुड का टुकडा ले आया मुर्गी दोड़ी हुई आई ठीक है और पीलू भी भाग कर आया और पीलू ने क्या लेकर आया गुड का टुकडा ठीक है तो गु लालू की मुह जलने लगी तो मुर्गी भी दोड कर आई क्योंकि लालू तो रो रहा था और पीलू भी दोड कर आया पीलू क्या लेकर आया गुण लेकर आया ठीक है तो जल्दी जल्दी से लालू ने गुण खा लिया क्योंकि गुण तो मीठा होता है उसके मुह की जलन ठी मुर्गी ने लालू और पीलू को लिप्टा लिया यानि लालू और पीलू को अपने बाहों में ले लिया ठीक है तो ये एक प्यारी सी छोटी सी कहानी है बच्छो तो आज के रही ही तक फिर मिलेंगे अगली कक्षा में धन्यवाद